हेलो दोस्तों, तो दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूं कि जो splendor plus B S seven E twenty आ रही है, ये देख लीजिए, ये बी एस सेवन है ई ट्वेंटी, यानी कि इसके अंदर एथेनॉल का बीस परसेंट मिश्रण जो है रहेगा। तो इस बाइक के अंदर प्रॉब्लम क्या आ रही है कि जैसे अपने बाइक का स्विच ऑन करते हैं, काफ़ी बार कस्टमर्स ने बोला है कि हमारी बाइक में दिक्कत आ रही है। जैसे ही कस्टमर ने स्विच ऑन किया, देखा आपने मोटर चल रही है, और अभी अपने स्विच कट कर दिया और तुरंत ऑन करेंगे, हो गई ऑन। ये देखिए ये प्रॉब्लम आ रही है। जैसे ही मैंने स्विच ऑफ किया, ऑन किया, अभी मोटर नहीं चल रही है, आपको साउंड भी सुनाई नहीं दे रहा होगा। और अभी ये मोटर जो है चलेगी, ये देखिए। यानी लॉजिक वाली बात यह है कि इस बाइक के अंदर ये मिस्टेक नहीं है, इसके अंदर एक चेंजेस किया है कि यदि अपनी बाइक का स्विच ऑफ करते ही ऑन करेंगे तो इसकी मोटर जो है वो नहीं चलेगी, एक से दो बार ही चलेगी। उसके बाद इसका जो यानी कि जो मोटर है फ्यूल वाली वो नहीं चलेगी। जैसे अपने स्विच ऑफ किया, ऑन किया, नहीं चलेगी। ऑफ करने के बाद कुछ दो या तीन चार सेकंड के बाद अपने स्विच ऑन करेंगे तब इसकी मोटर जो है चलेगी। अभी कम से कम पाँच या दस सेकंड हो चुके हैं और अभी मैं इसका स्विच ऑन करता हूँ और मोटर चलेगी इस तरीके से। और जैसे ही मैं इसका स्विच ऑफ करके तुरंत ऑन करूँगा तो इसकी मोटर नहीं चलेगी, नहीं चली। ये देखिए, ये देखिए, मैं आपको पास में करके दिखा देता हूँ। ये देखिए स्विच ऑन हो रहा है बट मोटर नहीं चल रही है, और अभी इसकी मोटर चलेगी। ये देखिए, तो ये बहुत ही ख़ास बात है। और जिन भाई लोगों को पता नहीं है कि ये बाइक के अंदर काफ़ी सोच रहे हैं कि इसके अंदर ये प्रॉब्लम आ रही है, बट ये प्रॉब्लम नहीं है। ये कंपनी ने एक अलग चेंजेस किए है। काफ़ी बार क्या होता है कि अपने स्विच ऑन ऑफ करते रहते हैं तो मोटर क्या है वो चलती रहती है, यानी कि उसके ख़राब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए बाइक के अंदर ये चेंजेस किया है कि यदि अपनी एक से दो बार ज़्यादा स्विच ऑन ऑफ करेंगे तो इसकी जो है मोटर वो है उसके आगे नहीं चलेगी, यानी कि इसका कट आउट करके अपने दो से तीन सेकंड बाद ही इसका स्विच ऑन करेंगे तभी इसकी जो मोटर है वो, वो चल पाएगी। तो आई होप यू दोस्तों ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना और वीडियो को शेयर करना और कमेंट बॉक्स में बताना कि ये आपको ट्रिक यानी कि जो चेंजेस है कंपनी का वो आपको कैसा लगा। तो ओके, अलविदा दोस्तों।